हेलो दोस्तों, मैं हरजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। एसीपी बाजीराव, जी हाँ, बात करेंगे इनके बारे में, वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहो। लेकिन उससे पहले मैं आपको मेरी खुद की व्यथा सुनाना चाहता हूं। अब देखो यार, मेरे भी सभी की तरह है ना एग्जाम्स चल रहे हैं, लेकिन आज जब मैं यूनिवर्सिटी गया तो मैंने साफ बोल दिया कि मैं आज एग्जाम नहीं दूंगा, आज आप मेरे दोस्तों का एग्जाम ले लो। अब उन्होंने कहा कि ऐसा थोड़ी ना होता है, तो मैंने भी कह दिया ऐसा ही होता है, भोसले इंस्टीट्यूशन में होता है। सभी आयुष, दुर्वा, अनवी ये सारे के सारे एक क्लास में थे। आज यहां पर सभी अकेले एग्जाम दे रही है, बाकी बाहर सारे के सारे बारात में नाच रहे हैं। तो यहां पर हो सकता है तो यहां क्यों नहीं हो सकता यार। उन्होंने मुझे बहुत मारा और वहां से भगा दिया। वेल, यहां पर आप लोग बताना, आप लोगों ने कभी ऐसा ट्राई किया है और नहीं किया है तो करना भी मत, बहुत मार पड़ती है। तो आने वाले एपिसोड के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि मेकर्स के साथ लॉजिक पर बहस करना खुद की जीत को पहले ही तय कर लेना है, क्योंकि वो लोग इस लॉजिक की बात पर जो है हमेशा मात खा जाते हैं और हार जाते हैं। अब यहां पर सभी लोग कमेंट कर रहे हैं, बहुत लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि सारे विलन वापस आ चुके हैं, पूरी स्टार कास्ट का रीयूनियन फिर से हो चुका है, सभी को इकट्ठा कर कर मारने की पूरी साजिश है। तो अब पॉजिटिव किरदार को भी तो इकट्ठा करो। शांतनु, ईशा वापस आ गए हैं, हमारे एसीपी बाजीराव को भी ले आओ, क्योंकि उनकी बहुत जरूरत है कहानी में, क्योंकि यहां पर अब एसीपी बाजीराव ही है जो हम सभी लोगों के, सभी को, ईशान को, पूरे परिवार, भोसले परिवार को, कॉलेज को बचा सकते हैं। तो यहां पर देखो एक हीरो की गुंजाइश तो है कि यहां पर इस सारे चुंगल से सभी लोगों को बचाए। अब ये हीरो कोई और नहीं बल्कि शान खुद होने वाला है, ईशान खुद होने वाला है, क्योंकि एसीपी बाजीराव तो यहां पर नहीं आने वाले, क्योंकि सीरियल के मेकर्स ऑलरेडी जो है यहां पर बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं, ऐसे में एक और ऋषि सक्सेना जैसे अच्छे एक्टर को वो ले पाए ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, और कहानी को ऑलरेडी उलझा चुके हैं। तो ऋषि सक्सेना भी यही कहेंगे आकर के भाई करना क्या है, तुम चाहते क्या हो, पहले ये डिसाइड कर लो, उसके बाद मैं आ जाऊंगा शूट करने के लिए। वेल, यहां पर मैं आपको बता दूं कि ऋषि सक्सेना की जरूरत पड़ने नहीं वाली है एसीपी बाजीराव की, क्योंकि आपका ईशान भंवर पाटिल के लिए अकेला काफी है। वो अकेला इतना सब कुछ कर देने वाला है आने वाले एपिसोड में कि आप लोगों के अंदर जो तड़प है ना कि यार हमारे ईशान को मत भेजना, आप भी आने वाले सीन को देखने के बाद बोलोगे अब तो प्लीज ईशान को कहीं मत भेजना, हमें तो यही हीरो के रूप में चाहिए। अब देखो shaktiarora है, बड़े एक्टर है बहुत ज्यादा, तो प्रोडक्शन हाउस भी बड़े एक्टर का ख्याल रखता है, और यहां पर उनकी विदाई हो रही है तो वो सोच रहे हैं कि विदाई को थोड़ी अच्छी तरीके से किया जाए, इनके कैरेक्टर को दमदार दिखाया जाए। अब यहां पर आज के एपिसोड के अंदर ढपोल दुर्वा ने जो है एक बड़ी टेक्निक हम लोगों के सामने दिखाई कि उसने फोन से जो है ऐसा प्रतिबिंब बनाया ईशान का कि सभी रीवा को लग रहा था कि ये तो हमारा असली ईशान है, रीवा उसे पकड़ने जा ही रही थी। वेल, इतना क्लियर जो रिफ्लेक्शन है मैंने तो आज तक बड़े बड़े जगहों पर भी नहीं देखा, साइंस वाले जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं वहां पर भी I think नहीं देखा, वैसे मैंने रियल लाइफ में देखा ही नहीं है, बट जहां मूवीज में भी देखा है ना, फोन से कोई ऐसी करामात करते हुए मुझे कभी नजर नहीं आया। होता है तो आप लोग बता देना मुझे, हो सकता है मैं गलत हूं। लेकिन यहां पर अब दूरवा के पास जो है एक अद्भुत शक्ति है जिसका उपयोग वो आने वाले एपिसोड में करने वाली है, क्योंकि यहां पर होपफुली यहां पर उसके पास फोन होगा और ईशान उसे कहने वाला है कि दूरवा वो कर जो तूने पहले किया था, और रीवा भी कहते हुए नजर आ सकती है। और सभी लोगों को लगने वाला है कि ईशान यहां पर मौजूद है। भंवर पाटिल भी गुमराह हो जाएगा कि ईशान चुपचाप खड़ा है। सभी लोगों को लगने वाला है कि हाँ ईशान यही है, लेकिन हमारे ईशान का प्रतिबिंब वहां पर होने वाला है और असली ईशान निकल कर बाहर आने वाला है। और यहां पर दूसरी ओर ईशा और शांतनु को ऑलरेडी समझ में आ जाएगा कि लेट हुए हम, बहुत अच्छा हुआ लेट हुए, क्योंकि जल्दी आते तो हम भी अंदर होते। लेकिन यहां बाहर रहकर वो पुलिस के साथ इंतजाम वगैरह करने वाले हैं कि कुछ भी हो जाए पुलिस को तो लेकर जाना ही पड़ेगा। और दूसरी ओर ईशान यहां पर भंवर पाटिल, मंदार और किरण को मजा चखाने के लिए प्लानिंग प्लॉटिंग करते हुए नजर आएगा। एंड यस, सभी का फुल सपोर्ट उसे मिलने वाला है यार। और इन सारी चीजों के बीच में जो है आपको देखने को मिलेगा सफाया इन सारे लोगों का, और यहां पर पूरी तरीके से वो लोग जो है गिरफ्त में आते हुए नजर आएंगे। अब यहां पर बात ऐसी है कि यहां प्रोमो हम लोगों ने देखा है, वहां पर तो जब ये धमाके वमाके होते हैं तो सभी और ईशान की शादी हो रही होती है, पर अभी तो ऐसा कुछ नजर ही नहीं आ रहा है सीरियल में। तो देखो यार, सीन कुछ ऐसा है ना कि यहां पर ईशान और सभी जो है उन दोनों को इन सारी बागडोर के अंदर और सारे घर वालों को ही रियलाइज हो जाएगा कि यार यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं। और रीवा भी ये सारी चीजें देखकर समझ जाएगी कि भाई सीन ऐसा ही है। और यहाँ पर सभी लोगों के शांत होने के बाद, मामला शांत होने के बाद सब डिसाइड करेंगे कि सभी और ईशान की शादी जो है यहाँ पर करा देनी चाहिए। अब यहाँ पर जो है सभी और ईशान की शादी का सीन उसके बाद हमको देखने को मिल सकता है। एक रास्ता तो सीरियल के मेकर्स के पास ये है, और उसके बाद कोई बम बम रखा हुआ रह जाए जिसमें हमारा ईशान और भोसले परिवार साफ हो जाए। अब यहां पर देखो एक सिचुएशन तो ये बनती है, लेकिन दूसरी और सबसे डेंजरस सिचुएशन जो बनती है ना, जो कि सीरियल के मेकर्स डेफिनेटली यूज करने वाले हैं और कर सकते हैं, वो ये है कि पिछली बार की तरह फर्स्ट सीजन की तरह जो है ये शादी ब्याह और खुश परिवार, नाच गाना त्योहार सबका सब इमेजिनेशन में चले जाए, क्योंकि वहां पर प्लेन हाईजैक हो रखा था पिछले बार की बात मैं आपको बताऊं, और प्लेन हाईजैक हो रखा है, कनपट्टी पे जो है बंदूक रखी हुई है, छाती पर बॉम्ब लगाया हुआ है, लेकिन उसके बाद भी जो है इमेजिनेशन में भला क्या चल रहा है कि शादी हो रही है, दोनों बच्चे खुश हैं, पत्र लेखा तो ऑलरेडी जा ही चुकी थी, और यहां पर सारा परिवार खुश होकर जो है चौहान परिवार एक साथ मिलजुल कर रह रहा है। ये वो उस सिचुएशन में सोच रहे हैं जब सर पर बंदूक लगी हुई है, छाती पर बम लग रखा है, पूरा प्लेन उड़ने वाला है, प्लेन हाईजैक हो चुका है। मतलब इतनी पॉजिटिव थॉट कहां से आई थी उनके अंदर इस समय पर। और यही सीन सीरियल के मेकर सेकंड सीजन में यूज कर ले तो मेकर से सवाल तो हम कर ही नहीं सकते हैं, इसका तो हमारे पास कोई वो लीगल हक ही नहीं है, हम तो डिजर्व ही नहीं करते हैं सीरियल के मेकर से सवाल करके, क्योंकि हम तो ट्रेंड भी कर देते हैं तो भी उनके कान में जूं तक नहीं रेंगती है। तो यहाँ पर ये दो सिचुएशन बनती है सीरियल को लेकर आने वाले एपिसोड के अंदर। लेकिन यहाँ पर जो उम्मीदें हैं आपकी कि बाजीराव जी आएंगे, बाजीराव जी नहीं आएंगे, यहाँ पर आपका प्यारा ईशान, हमारा सबका फेवरेट ईशान ही जो है अच्छी करामात करते हुए नजर आएगा और हीरो क्या होता है वो आपको बतलाते हुए नजर आएगा और सभी का फुल कड़क अवतार भी उसका साथ देने वाला है। अब इन सब चीजों को लेकर आप लोगों की एक्साइटमेंट किस लेवल तक पहुंच चुकी है, कितने एक्साइटेड आप लोग हैं, ये मैं जानना चाहूंगा फिलहाल, क्योंकि यहां पर बहुत सारे लोग हैं ना कल हंसी उड़ा रहे थे इस चीज की लेकर कि सभी तो आईएएस ऑफिसर बनने वाली थी, लेकिन अब अपडेट आ रही है कि यहां सभी टीचर बन चुकी है। तो यार देखो, कहानी को आगे बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ तो हाथ पैर मारने ही पड़ेंगे और यहाँ पर अगर सभी को आईएएस ऑफिसर दिखाते मेकर्स, तो ये मेकर्स को काफी ज्यादा जो है अपना दिमाग यूज करना पड़ता, क्योंकि यहाँ पर आईएएस ऑफिसर के ऊपर जितनी भी कहानियां पहले बनी है उसमें सक्सेस रेशो जो है वो थोड़ा सा कम है, वो मतलब सफल होने में थोड़े से पीछे रह जाते हैं। और ये हाल ही में सुम्बुल तौकीर खान का जो सीरियल था काव्या, उसकी हालत आप देख लो, पूरी तरीके से फ्लॉप हो गया, क्योंकि आईएएस ऑफिसर को लव ट्रायंगल में फंसते हुए दिखा दिया, ट्रायंगल नहीं खाली लव एंगल में फंसते हुए दिखा दिया और फिर कहानी फ्लॉप हो गई। तो ऐसे में यहाँ पर सीरियल के मेकर्स को लगा होगा कि आईएएस ऑफिसर से तो कुछ होना नहीं है हम लोगों का इस कैरेक्टर के साथ, तो टीचर बना के कहानी को आगे बढ़ाते हैं एंड हितेश भारद्वाज को जो है वो सिंगल फादर बता देंगे, उसके बाद चीजें हैं। वेल, इस चीज को लेकर ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है एंड मैं भी नहीं बता इस वक्त, क्योंकि मुझे भी नहीं पता इस बारे में कि वाकई में सभी टीचर बन रही है, हितेश भारद्वाज जो है सिंगल फादर बनने वाला है। लेकिन अगले वीडियो में जरूर मैं आपके लिए अपडेट लेकर आऊंगा, तो जुड़े रहिए मेरे साथ। कोई भी सवाल शेयर कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में यूजर नेम नजर आ रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों। मैं चला भोसले इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेने।